नमस्कार दोस्तों दोस्तों यदि आप दाग, दबे, मोहसे, पिंपल्स, जाईया, आखों की चारो और होने वाली जो काली निसान है या उमर के साथ बढ़ते उमर के साथ जो आपके चेहरे में जो जुरियां जो पढ़ चुकी है बिल्कुल चेहरा आपका ऐसा लग रहा है जैसे कि पता नहीं, सत्तर, असी, सत्त, आसी बर सके जो ब्रिद्ध, मुझे के लोगों की जो चेहरे होते हैं, कुछ इस हिसाब का आपका फेस है, आपका चेहरा है, दिखने और दिखाने योग्या, दिखने और दिखाने लाइक है यदि आपका चेहरा बचानी है, बिल्क करकर के करकर के थक चुके हैं बहुत सारी कमपणी की dbarah जो product जो बनती जो medicine जो बनता है उनकी दवाईओं को यदी यूजिक करकर के यदी आप थक चुके हो तो दोस्तों मेरे एक सला को जरूर माने और जो मैं दवाई आपको यहां पर प्रवाइड कराने जा रहा हूं, बताने जा रहा हूं, मैं कई सालों से आपने आने वाले लोगों को में ये दवाई भी प्रवाइड कराता हूं, तो कई प्रकार के जो समस्या हैं, उनसे वो लोग, उनको निजात मिलती है, तो अगर चाहो तो थोड़ा सा मेनत करो, बजार स जो पंसारी के जो दुकान है जहां पर सुद्ध जड़ी बुटी मिलते हो ये जरूर ध्यान देना कि कुछ जड़ी बुटी रखने वाले जो है सिर्फ व्यपार के ही हिसाब से हैसियत से जड़ी बुटी आपको देते यानि कि अगर हम कह दे मंजिस्था तो वो कुछ और पक किसी सजन के रेक देख में आप यह जड़ी बुटी बजार से मगा के लहिएगा और जिस बिदी से मैं बनाने के लिए आपको बता रहा हूं यदि आप उस बिदी से इसको बना करके रखेंगे और यदि आप प्रतिदिवस इसको प्रयोग में लाएंगे तो आप निश्च में पहले जैसा दाग पिंपल्स और दब्बे आदी जो दिखाई देते थे यह तीन मैने का यह कोर्स है दोस्तों तो तीन मैने तक आपने रेगुलर इस मेडिसिन को लगाना है तो तीन मैने से पहले पहले आपका ठीक हो जाएगा लेकिन टोटल यह तीन मैने का कोर्स है त पिलकुल पिला पिला से नगराने वाला हो, इस तरिके और एक आम हल्दी होता है, वो भी 10 gram, 10 gram दारु हल्दी लोद्र 10 gram की 10 gram, गेरु 50 gram, नीम की छाल यह आप बाहर से ताजा लिया सकते हो कहीं आपके अरोस-पडोस में लगा हुआ हो पेड़ तो नीम की जो छाल है आपने चक्कु से क्योंकि यह साइद बजार में मिले छाल नहीं मिलती, पाउडर लेके नहीं आना आप अपने अरोस-पडोस से ताजा लियाओ अच्छा रहेगा तो पच्चीस ग्राम नीम के छाल लगाना है बच्च आपने तीन ग्राम लेना बजार से मुलताने मिलती पच्चीस ग्राम अब आगिया तीन ग्राम केसर सुद्ध और ताजा मलाई तक करिवन भी लगा लो की यह तीन यह चार चमच और गाय का दूध उतना जितने में यह सारे चीजे बनाया जा सके अब देखे बनाने की बिदी यह सबी चीजों को अलग-अलग कुटना है कुटने के बाद सारा जो पाउडर बने गया फिर एक कठा इन सब को रखिए एक कठा रखकर के भी थोड़ी देर तक इसको रगडते रहना है कुछ इतना रगडों की यह जो सारे जो जड़ी बुटी है एक जान हो जाए मतलब कि इनको रगड नकुछ इस हिसाब से है कि जब आप उंगली से जेख करोगे तो उंगली में जो छोटी छोटी जो रखाएं होती है न उन्हें रखाओं के अंदर जाकर को प्रविष्ट हो जाए मतलब इतना बारिक सा जितना बारिक होगा जड़ी बुटी जितने बारिक और छोटे छोटे करके पिसेंगे आप इसको बिल्कुल पतला करेंगे यह उतना ही फाइदा देने वाला होता है तो यह सारे चीजे करने के बाद बिल्कुल जब यह पतला हो जाए बिल्कुल बारिक पाउडर सा हो जाए उसके बाद उसके उपर आपने क्या करना कि सुद्ध और ताजा तीन या चार चमच मलाई उसके उपर डाल देना किसी एक प्लास्टिक के छोटा सा ले लेना पात्रा डोंगा ले लेना या प्लास्टिक का कुछ भी जो होता है काटोरी टाइप का वो ले लेना फिर उसमें डालना आपने चार चमच मलाई फिर उसके उपर आपने डालना है केसार इसको भी थोड़ा सा कुट लेना उसको उसके बाद फिर उसमें उतना दूद डालना जितने से कि यह एक प्रकार से liquid बन जाए ज्यादा गिला नहीं करना लिक्वड बन जाए चाहो तो आप इसको मिक्सी में लगा करके बड़ी असा इसको ग्रैंड कर सकते नहीं तो अगर यदि आपके घर में इमाम दस्ता होगा तो इमाम दस्ते में डाल करके अच्छी तरह से कूटी है इसको इसको रगड लीजेगा वहाँ पर गाय का दूद डाल के बड़ी असा इसको रगड लेना यदि आपके बगल में आपके पास यदि बकरी का दूद हो तब तो पितो कह नहीं किया देखना स्मर्ण रहे कि जो दूद आप डाल रहे वो पका हुआ दूद होना चाहिए पक करके जो ठंडा हो जाए त बिल्कुल चुर्मा बन जाए है या हूँ कहों कि इसके यह दवाई का पे तेल निकल जाए बहुत बड़ी असा इसको आपने ग्राइंड करना है उसके बाद आपने क्या करना कि अपने फेस में जैसे सबेरे सबेरे भी लगा सकते रात में भी लगा शकते तो लगा कर पु इसी तरह से ठंडे पानी से इसको दो करके बढ़िया सा जो कॉटन के जो कपड़ा होगा